Hi, this is Dhaval. आज हम जानेंगे NIT Jalandhar के बारे में। सो NIT Jalandhar इंडिया के टॉप 15 एनआईटीज़ में आता है। पंजाब का one of the most reputed college है इंजीनियरिंग के लिए। सो, मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक अच्छे से देखें, क्योंकि मैं छोटी से छोटी डिटेल को डिस्कस करने वाला हूँ, जैसे कि यहाँ की Fees कितनी है, Cut-off कितनी जाती है, एडमिशन कैसे होता है, Hostel के बारे में देखेंगे, mess, canteen, sports facilities, faculty, fest के बारे में देखेंगे। सभी छोटी से छोटी डिटेल को मैं डिस्कस करने वाला हूँ। साथ ही साथ ही के साथ यहाँ पे कुछ वीडियोस देखेंगे यहाँ की हम, जिससे कि आपको बेसिकली फील आ जाए इस कॉलेज के बारे में कि ये कॉलेज है कैसा। एंड वीडियो के लास्ट में मैं NIT Jalandhar को इसके राइवल एन आई टीज़ के साथ कंपेयर करूँगा, जो कि है NIT Hamirpur and NIT Jamshedpur. So चलिए स्टार्ट करते हैं इस कॉलेज रिव्यू से। सो, सबसे पहले कुछ डेटा देख लेते हैं। 1987 में एस्टेब्लिश हुआ था ये। जलंधर के आउटर एरिया में सिचुएटेड है ये वाला कॉलेज। कैंपस साइज़ की अगर बात करें तो कैंपस साइज़ 154 एकड़्स का है, अच्छा खासा कैंपस साइज़ है। अगर आप कंपेयर करना चाहो बाकी एन आई टीज़ से तो बाकी एन आई टीज़ का भी इतना ही साइज़ होता है, ठीक ठाक साइज़ है, ना तो बहुत ज़्यादा बड़ा है ना तो बहुत ज़्यादा छोटा है। डी टी यू से मैं रिलेट करूँ तो डी टी यू का साइज़ है 166 एकड़्स एंड एन एस यू टी का भी 150 एकड़्स के आसपास का है। तो आपने ऐसे कॉलेज देखे हैं तो आप कंपेयर कर सकते हो कि 154 एकड़्स कितना होगा। कैंपस बहुत सुंदर है यहाँ का। Distance from the nearest airport है 80 kilometre and railway station nearest है यहाँ पे 13 किलोमीटर के डिस्टेंस पे। मोड ऑफ एडमिशन अब देख लेते हैं कि यहाँ पे आपका एडमिशन होगा कैसे। उसके लिए आपको जेईई मेन बापू एग्ज़ाम देना होगा। अब एग्ज़ाम देने के लिए आपको बोर्ड्स के अंदर मिनिमम 75% मार्क्स चाहिए। 65% मार्क्स आपको तब चाहिए अगर आप एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू डी कैटेगरी को बिलोंग करते हो। या तो ये पैरामीटर फुलफिल कर लो, या तो एक और दूसरा पैरामीटर होता है कि आपका जो भी रिस्पेक्टिव बोर्ड है उसके अंदर आप टॉप 20 परसेंटाइल में आ जाओ। सो दोनों में से कोई सा भी पैरामीटर सेटिस्फाई अगर हो गया तो आप जेईई मेंस के लिए एलिजिबल हो जाओगे। अब मेंस का आप एग्ज़ाम्स दोगे, उसी के बेसिस पे आपकी काउंसलिंग होगी, जोसा की काउंसलिंग होगी एंड एडमिशन आपका हो जाएगा। एंड लास्ट में जितनी भी सीट्स बचती हैं वो स्पेशल राउंड के ज़रिए फिल की जाती हैं। कट ऑफ्स देख लेते हैं। ये मैंने कंप्यूटर साइंस की कट ऑफ्स मेंशन कर रखी हैं, लास्ट ईयर की कट ऑफ्स हैं। सो जितने भी कैटेगरी होती है, home state, female, gender neutral, S C, S T, P W D, सभी को मैंने डिस्कस कर रखा है। इससे बेसिकली आपको आइडिया मिल जाएगा कि यहाँ पे अगर आपको टॉप की ब्रांच चाहिए तो आपको कितनी रैंक तक लानी पड़ेगी।
एक नई कैटेगरी इंट्रोड्यूस हुई थी लास्ट ईयर जो कि है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी। अब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के बारे में बहुत कम स्टूडेंट्स को पता होता है, तो मैं आपको थोड़ी डिटेल में बता देता हूँ कि एक्चुअली है क्या। सो लास्ट ईयर से हुआ था ये कि जितने भी जनरल स्टूडेंट्स हैं जिनकी family income annual eight lakhs या उससे कम है एंड होम साइज़ के बेसिस पे दो तीन पैरामीटर्स हैं, अगर वो उसको सेटिस्फाई कर लेते हैं तो वो जोसा काउंसलिंग में टेन परसेंट रिजर्वेशन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। अब टेन परसेंट रिजर्वेशन आपको मिल रही है, कोई छोटी मोटी रिजर्वेशन तो है नहीं, तो इसके बारे में नॉलेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में रिजर्वेशन पाने के लिए आपको एक ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट चाहिए, वो आपको मिल जाएगा नियरेस्ट जो आपका डी एम ऑफिस होगा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का ऑफिस होगा, वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा, कुछ डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने पड़ेंगे, वहाँ से आपका ये ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। Fees की अगर बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज है, एज़ एक्सपेक्टेड Fees तो यहाँ की कम होगी। अब कितनी Fees कम है ये मैं आपको बता देता हूँ। Fees भी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो रखी है according to category wise and income wise. अगर आप एस सी एस टी या पी एच स्टूडेंट हो, फिजिकली हैंडीकैप स्टूडेंट्स हो, स्टूडेंट हो, या तो आप ऐसे स्टूडेंट हो जो जनरल ओ बी सी को बिलोंग करता है लेकिन आपकी family income one lakh per annum से कम है, ऐसे केस में आपको ट्यूशन Fees नहीं देनी पड़ेगी। सो, ये बहुत अच्छी बात है। मैक्सिमम Fees जो कोई स्टूडेंट यहाँ पे देगा होगा वो होगी, ट्यूशन Fees की बात कर रहा हूँ मैं, वो होगी sixty two thousand five hundred. ये पर सेमेस्टर की Fees है। अब इसको एट सेमेस्टर से मल्टीप्लाई कर, करेंगे तो आ जाएगी टोटल फाइव लाख Fees जो कि है यहाँ की ट्यूशन फ़ी। दूसरी चीज़ जो छोटी मोटी आपके चार्जेस लगते हैं, transportation charges, library charges, examination maintenance, जो जितने भी छोटे मोटे चार्जेस होते हैं उसकी लिस्ट मैंने मेंशन कर रखी है। Hostel का रेंट अगर डिस्कस करें तो सिक्स थाउजेंड यहाँ का Hostel का रेंट है। डे स्कॉलर के लिए तो Hostel कुछ मायने नहीं रखता, लेकिन ऐसे डे स्कॉलर जिनको ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी चाहिए उन्हें तीन हज़ार रुपये पर सेमेस्टर अलग से देने पड़ते हैं। सो थ्री थाउजेंड में आपको छः महीने के लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी मिल रही है, बड़ी अच्छी बात है ये। गवर्नमेंट कॉलेज है, बहुत सस्ता कॉलेज है ये, मैं कहूँगा। अब टोटल कुल मिला के अगर हम पर सेमेस्टर अदर इंस्टीट्यूशनल चार्जेस को कैलकुलेट करेंगे वो आपका पड़ेगा thirty thousand five hundred hostellers के लिए, डे स्कॉलर्स के लिए टू थाउजेंड, डे स्कॉलर्स के लिए ट्वेंटी टू थाउजेंड एंड ऐसे डे स्कॉलर्स जिनको ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी चाहिए उन्हें तीन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, फिर आपके बनेंगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब इसको एट सेमेस्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, हॉस्टलर्स का एग्जांपल ले लेता हूँ मैं, इसको एट से मल्टीप्लाई करोगे तो आपकी Fees बनेगी टू पॉइंट फाइव लैक्स के आसपास की Fees बनेगी। अब टू पॉइंट फाइव लाख की तो आप मैंडेटरी Fees दे रहे हो यहाँ पे, यहाँ पे कुछ फ़ी कंसेशन नहीं मिलेगी। सो 2.5 लैक्स ऐसी फ़ीस होगी जो यहाँ पे मिनिमम कोई स्टूडेंट पे कर रहा होगा। एंड मैक्सिमम जो फ़ीस कोई स्टूडेंट पे कर रहा होगा वो होगी यहाँ की तो 2.5 लाख फ़ीस होगी यहाँ की, और यहाँ की जो ट्यूशन फ़ीस होगी वो हो, वो होगी five lakh rupees. So maximum case में आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ीस जो पे करनी होगी वो होगी 7.5 लैक्स के आसपास। अब 7.5 लैक्स में आपकी बीटेक हो रही है, बहुत ज़्यादा कम मैं कहूँगा नहीं है फ़ीस यहाँ की, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़्यादा भी नहीं है। अगर आप किसी प्राइवेट कॉलेज के साथ कंपेयर करोगे तो आपको कम से कम ट्वेंटी लाख के आसपास तो चाहिए होगा। उस हिसाब से ये वाली फ़ीस बहुत कम है क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज है। सो NIT Jalandhar उस मामले में बहुत अच्छा कॉलेज है। अब कॉमन फैसिलिटीज़ हम देख लेते हैं। ये तो ऑलमोस्ट सभी कॉलेजेस में आपको फैसिलिटी मिल जाएंगी, तब भी मैंने डिस्कस कर रखी है। बुक शॉप होगी, टेक्निकल क्लब्स, फंड स्कीम, ये आप देख लेना, आपको पीडीएफ मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो वहाँ से आप डाउनलोड करके ये डिटेल्स को पढ़ सकते हो। लिस्ट ऑफ इवेंट्स, यहाँ पे अबाउट थर्टीन इवेंट्स होते हैं, इंट्रा कॉलेज इवेंट्स होते हैं, इसके बारे में भी आपको जानना है तो आप नीचे पीडीएफ में पढ़ सकते हो। हॉस्टल्स के बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। बॉयज़ Hostel यहाँ पे है टोटल एट, गर्ल्स Hostel यहाँ पे है टोटल थ्री। ठीक है, अब सबसे पहले हम बॉयज़ Hostel के बारे में देखेंगे। बॉयज़ Hostel में hostel one and hostel two they are allocated for the first year students. अब Hostel वन और Hostel टू दोनों में हम कंपेयर कंपेयर करेंगे तो आप देखोगे कि Hostel वन थोड़ा बड़ा बना हुआ है क्योंकि इसमें ज़्यादा रूम्स है। अब ज़्यादा रूम्स है तो एक एक रूम का साइज़ थोड़ा छोटा है, लेकिन Hostel टू में जितने भी रूम्स हैं वो थोड़े बड़े बने हुए हैं। एक और कंपैरिजन करते हैं इंटरनेट के बेसिस पे। इंटरनेट आपको सभी हॉस्टल्स में मिल जाएगा, सिर्फ Hostel नंबर वन में नहीं मिलेगा आपको। सो, अगर आपको बाई चांस चांस मिले चूज़ करने का कि आपको Hostel वन चाहिए या Hostel टू चाहिए, सो बिना सोचे बोल देना मुझे Hostel नंबर टू चाहिए, क्योंकि Hostel वन के रूम्स भी थोड़े छोटे हैं एंड वहाँ पे इंटरनेट फैसिलिटी भी नहीं मिलती। ठीक है, और फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स के लिए थोड़ी दिक्कत है यहाँ पे, चार चार स्टूडेंट्स को एक ही रूम में रहना पड़ेगा, लेकिन ये सिर्फ फर्स्ट ईयर की बात है। सेकेंड ईयर से थोड़ी इम्प्रूवमेंट हो जाएगी, आपके एक रूम में टोटल दो लोग रह रहे होंगे आपको मिला के। थर्ड एंड फोर्थ ईयर की बात करें तो आपकी प्राइवेसी का ध्यान रखा जाएगा, सिंगल रूम में, में ही आप, आपको मिलेंगे। एक और चीज़ जो थोड़ी बहुत तो फैसिलिटीज़ हॉस्टल्स में प्रोवाइड की हुई हैं वो है photo stat, mess, TV room, TT room, badminton court, garden, volleyball court, सभी अलग अलग Hostel के ये सभी अलग अलग प्रेजेंट है।
एक चीज़ जो मैंने तीन चार जगह पढ़ी है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, वो ये है कि कूलर्स का यूज़ Hostel में अलाउड नहीं है। सो आप अपना पर्सनल कूलर ले जाके वहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते। ये वहाँ का Hostel का रूम है। ये फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट ने मुझे भेजा था यहाँ की एक फ़ोटो Hostel की। यहाँ पे आप देखोगे एक बेड यहाँ पे है, एक बेड यहाँ पे है एंड दो बेड यहाँ पे होंगे। सो टोटल चार जने रहते हैं एक फ़र्स्ट ईयर वाले Hostel में। ये भी वहाँ का फ़र्स्ट ईयर का Hostel है। Hostel नंबर वन या Hostel नंबर टू में से कोई होगा। मेंटेनेंस क्लीनलीनेस के मामले में बहुत अच्छा कॉलेज है ये। जितनी भी मैंने फ़ोटोज़ देखी बिल्कुल क्लीनलीनेस तो मतलब बहुत अच्छी क्लीनलीनेस है यहाँ पे। Mess की अगर बात करें तो Mess का खाना यहाँ पे ठीक ठीक है, जितना भी स्टूडेंट्स ने मुझे फीडबैक दिया है वहाँ के ठीक ठीक खाना है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि खाने लायक नहीं है, ठीक ठीक है, खा सकते हो। और जो फ़र्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स की Mess है, hostel number one and hostel number two की दोनों की कॉमन Mess है। ये वहाँ की फ़ोटो है वहाँ की Mess की। Hostel का Mess आप देखोगे क्लीनलीनेस के मामले में अच्छा है कॉलेज ये। ये वहाँ का वॉलीबॉल कोर्ट है, Hostel नंबर टू का वॉलीबॉल कोर्ट है ये। ये आप देखोगे क्लीनलीनेस तो है ही यहाँ पे। नेट पता नहीं इन्होंने इतना ढीला क्यों बांधा हुआ है, वैसे बाकी सब तो सही है। ये वहाँ का सीनियर्स का Hostel है। अब गर्ल्स Hostel के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। गर्ल्स Hostel यहाँ पे तीन है। G H one girls hostel one जो कि फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए है। G H two for second year M tech and M S C students. And जो एम जी एच है मेगा गर्ल्स Hostel, इसके अंदर थर्ड ईयर की गर्ल्स रहती हैं, फोर्थ ईयर की गर्ल्स रहती है एंड पी एच डी गर्ल्स रहती हैं। अब हम थोड़ा स्पोर्ट्स का डिस्कस कर लेते हैं। स्पोर्ट्स के मामले में मेरे को यहाँ पे एक यूनिक फीचर मिला, वो ये है कि एन एस ओ जो कि है national sports organisation, N C C या एन एस एस, तीनों में से कोई भी आपको एक चूज़ करना पड़ेगा फ़र्स्ट ईयर के अंदर। उसके लिए आपको टोटल हंड्रेड आवर्स का कुछ कुछ ना कुछ एक्टिविटी होगी, उसमें आपको पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। ये सभी स्टूडेंट्स के लिए मैंडेटरी है एंड उसी के बाद आप सेकेंड ईयर में एंटर कर सकते हो। सो ये थोड़ी यूनिक बात मेरे को पता चली वहाँ की। सो जितने भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको स्पोर्ट्स से थोड़ा लगाव है उनके लिए तो अच्छी बात है, बाकी स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा ठीक बात नहीं है ये। गेम्स की फैसिलिटीज़ की अगर बात करें तो मैंने जितने भी स्टूडेंट्स से पूछा या क्योरा पे देखा है तो गेम्स के मामले में मैंने हर जगह देखा है कि तारीफ़ ही तारीफ़ हुई है इस कॉलेज की। बहुत अच्छे यहाँ के ग्राउंड्स बने हुए हैं, अच्छे से मेंटेन कर रखे हैं। Athletics, cricket, football, basketball, volleyball, lawn tennis, almost आपको सभी ग्राउंड यहाँ पे मिल जाएंगे। थोड़ी फ़ोटो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये यहाँ का बास्केटबॉल ग्राउंड है, फ्लड लाइट्स भी अवेलेबल है। अब अगर आपको रात के टाइम खेलने का मन करे तो फ्लड लाइट्स यहाँ की ऑन हो जाएंगी, ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं। साफ़ सफाई भी यहाँ पे बहुत अच्छी खासी कर रखी है। ये क्रिकेट ग्राउंड है यहाँ का, साइज़ तो आप देख ही रहे हो कितना बड़ा ग्राउंड बना हुआ है इनका।
इंडोर गेम्स की बात करें तो यहाँ पे बैडमिंटन है, टीटी का आपको मिल जाएगी टेबल, कैरम, चेस, योगा सब कुछ आपको मिल जाएगा यहाँ पे। मल्टीपर्पज़ जिम भी है यहाँ पे, वो भी आपको मिल जाएगा। एक चीज़ जो नहीं है यहाँ पे वो है पूल। सो जिन जिन स्टूडेंट्स को पूल खेलने में थोड़ा इंटरेस्ट है, पूल की फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। बाकी की जितनी भी फैसिलिटी आप सोच सकते हो गेम से रिलेटेड वो यहाँ पे अवेलेबल है। ये बैडमिंटन कोर्ट है वहाँ का, total four badminton courts present है। वुडन कोर्ट है ये। लाइट यहाँ पे होगी, अभी शायद बंद कर रखी है, लाइट तो होगी है यहाँ पे। अब बात करेंगे हम library की। library यहाँ पे दो library प्रेजेंट है। एक library बीटेक वालों के लिए एंड जो दूसरी library है वो बाकी के कोर्सेज़ वालों के लिए। library का साइज़ दोनों का मिला के है fifteen thousand forty square feet. बहुत बड़ी library है एंड यहाँ की बुक्स की कैपेसिटी भी बहुत अच्छी खासी है। library की टाइमिंग अगर हम देखें तो सुबह नौ बजे से शाम के नौ बजे तक है, वही नॉर्मल टाइमिंग्स है। लेकिन एग्ज़ाम्स के टाइम में ये टाइम थोड़ा चेंज हो जाता है, जो होता है कि सुबह नौ बजे से रात को बारह बजे तक ये एक्सटेंड हो जाता है library का timing. Societies and tech teams हम देख लेते हैं। यहाँ पे about fifty societies and tech teams present है। अब societies and tech teams same नहीं होती, हल्का सा दोनों में डिफरेंस होता है। जितनी भी टेक टीम्स होती हैं यहाँ पे एंट्री मिलना थोड़ा मुश्किल होता है। टेक टीम्स का साइज़ थोड़ा छोटा होता है। टेक टीम्स बेसिकली ऐसी टीम्स होती है, पंद्रह बीस लोगों की टीम होती है, वो किसी इंटर कॉलेज कंपटीशन के लिए तैयारी करती है। सो थ्रू आउट द ईयर ये ऐसी टेक टीम्स उस कंपटीशन के लिए तैयारी करती हैं। उसके लिए क्या होता है कि इन टेक टीम्स में जितने भी सिलेक्शन होता है स्टूडेंट्स का, वो बहुत ज़्यादा मुश्किल से होता है। फर्स्ट राउंड में आपका कुछ रिटर्न राउंड होगा, तीन चार राउंड होते हैं, इंटरव्यू होगा आपका, कुछ आपको टास्क वास्क दिया जाएगा एंड उसके बाद जाके अगर आप बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो तभी आपको टेक टीम में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है। सोसाइटीज़ में ज़्यादा कुछ ऐसी रिजिडिटी होती है नहीं। सोसाइटीज़ में एंट्री मिलना बहुत ज़्यादा ईजी है, बस आपका इंटरेस्ट होना चाहिए। अगर आप काम करने के लिए तैयार हो तो कोई सोसाइटी आपको मना नहीं करती। ये कुछ सोसाइटीज़ हैं मैंने मेंशन कर रखी हैं। ई सेल वहाँ पे प्रेजेंट है, society of mechanical engineers, LADS वहाँ की लिटरेचर सोसाइटी है। सो, जितनी भी सोसाइटी है लगभग मैंने सभी सोसाइटीज़ के बारे में थोड़ा बहुत मेंशन कर रखा है। अगर आपको ज़्यादा जानना है तो पीडीएफ आपको मिल जाएगी, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, वहाँ पे आप देख सकते हो। ये कुछ सोसाइटीज़ के बारे में हम देख लिया। कट ऑफ्स के बारे में तो हम डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ की अटेंडेंस का रूल मैं आपको बता देता हूँ। स्टूडेंट्स का मुझे फीडबैक मिला है वहाँ से कि आपको seventy five percent attendance first year में तो चाहिए ही चाहिए। बाकी सेकंड, थर्ड और फोर्थ ईयर में थोड़ी रिलैक्सेशन टीचर्स की तरफ से मिल जाती है, लेकिन फर्स्ट ईयर में अगर आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस से थोड़ी सी भी कम है तो आपको एग्ज़ाम नहीं देना दिया जाएगा।
एंड एक और चीज़ जो मेरे को पता चली है कि यहाँ पे एग्ज़ाम्स थोड़े रिलेटिवली टफ आते हैं, तो यहाँ पे सी जी पी ए बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है मेंटेन करना। किसी स्टूडेंट के about eight to nine C G P है, वो यहाँ पे बहुत अच्छी सी जी पी ए मानी जाती है। थोड़ा हम ईयर प्लानर देख लेते हैं यहाँ के कॉलेज का। लगभग जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेज होते हैं सबका सिमिलर ईयर प्लान ही होता है। तब भी हम देख लेते हैं, थोड़ा डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे। सब कुछ पता होना चाहिए आपको किसी कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले, एक छोटी से छोटी डिटेल भी आपको पता होनी चाहिए। सो, जितने भी ऑड सेमेस्टर होते हैं, सेमेस्टर आपका one three five seven and ये तो आपका हो गया ऑड सेमेस्टर। जो आपका इवन सेमेस्टर होता है वो है semester two four six and eight. So odd semester आपका स्टार्ट होता है अगस्त में, जुलाई के आसपास आपकी काउंसलिंग होगी। उसके बाद अगस्त में आपका कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा, पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी। तो वहाँ से जब फर्स्ट सेमेस्टर स्टार्ट होगा तो हम बोलेंगे कि फर्स्ट सेमेस्टर स्टार्ट हो गया वहाँ पे। सो उसके बाद सितंबर में आपके मिड सेमेस्टर एग्ज़ाम्स होते हैं। सितंबर के बाद अक्टूबर में पढ़ाई होती है। नवंबर में आपका होता है फेस्ट। यहाँ पे जो टेक फेस्ट है उसका नाम है टेकनीति। सो फेस्ट की वीडियो तो आपने देख लिया, आपको आइडिया मिल गया होगा कि कितने अच्छे स्केल पे फेस्ट यहाँ पे मनाया जाता है। उसके बाद फेस्ट वेस्ट मना लिए। नवंबर के एंड में या दिसंबर की स्टार्टिंग में होते हैं एंड सेमेस्टर एग्ज़ाम्स। सो जैसे ही एंड सेमेस्टर एग्ज़ाम्स ख़त्म होते हैं, दिसंबर में एक महीने की विंटर वेकेशन पड़ती है। विंटर वेकेशन के बाद जनवरी की स्टार्टिंग में आपका कॉलेज फिर से स्टार्ट हो जाता है। सेकेंड सेकेंड सेमेस्टर या मैं बोलूँ इवन सेमेस्टर आपका स्टार्ट होगा जनवरी के अंदर। उसके बाद फरवरी में आपका होगा एनुअल कल्चरल फेस्ट। यहाँ पे जो एनुअल कल्चरल फेस्ट है उसका नाम है उत्कांश।
Goddess of wild and forest, who seemest to vanish from the sight.
सो, दोनों फेस्ट्स की आपने वीडियो तो देख ली, बड़े ज़बरदस्त फेस्ट मनाए जाते हैं। सो, जितने भी N I Ts, triple I Ts, I I Ts, D T U, N S I T हो गया, यहाँ पे एक ख़ास बात है, कल्चरल फेस्ट तो बहुत बड़े स्केल पे और बहुत अच्छे स्केल पे मनाए जाते हैं यहाँ पे।
अब फेस्ट मनाने के बाद वही मार्च के अंदर मिड सेमेस्टर एग्ज़ाम होते हैं, फिर अप्रैल में पढ़ाई होती है एंड मई के अंदर आपके एंड सेमेस्टर एग्ज़ाम होते हैं। एंड सेमेस्टर एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद जून जुलाई में आपकी दो महीने की समर वेकेशंस पड़ जाती है। जून जुलाई में समर वेकेशंस पड़ जाती हैं, वापस से अगस्त में आप आओगे, नया साल या और या फिर नया और सेमेस्टर आपका स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ की फेस्ट की कुछ फ़ोटोज़ हैं, वैसे वीडियोस तो आप देख ही चुके हो। अब हम यहाँ की थोड़ी Placements को डिस्कस कर लेते हैं। Placements के मामले में ये कॉलेज बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप एक एन आई टी से जैसी प्लेसमेंट एक्सपेक्ट करते हो, आपको वैसी प्लेसमेंट यहाँ पे मिल जाएगी। ये Placements का डेटा है, लास्ट ईयर का डेटा है, 2016 टू 20 वाला जो बैच था उसका डेटा ये बिल्कुल ऑफिशियल डेटा है, आप इस पर कम्प्लीटली भरोसा कर सकते हो। सो, इसके अंदर मैं आपको स्ट्रीम्स बता देता हूँ पहले कौन कौन सी है। E C E electronics and communication engineering, computer science, C H E chemical engineering, I C E instrumentation and control engineering, civil industrial and production engineering, M E mechanical, B T होता है बायोटेक्नोलॉजी एंड टी टी होता है आपका टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी। ठीक है, इसके बाद हम हम देखेंगे नंबर ऑफ़ एलिजिबल स्टूडेंट्स। अब ऐसा नहीं होता कि किसी बैच में सौ बच्चे पढ़ रहे हैं तो सौ के सौ बच्चे Placements में बैठ सकते हैं। होता क्या है कि Placements के अंदर बैठने के लिए आपको एक मिनिमम Cut-off होती है या मिनिमम आपको परसेंटेज मेंटेन करके रखनी पड़ती है, उसके बाद आप Placements में बैठ सकते हो। कुछ कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो प्लेसमेंट में बैठते ही नहीं, किसी गवर्नमेंट सर्विसेज की तैयारी करते हैं या U P S C, M B A किसी चीज़ की तैयारी करते हैं, तो वो तो जान के नहीं बैठते Placements में। सो आप देखोगे कि जितने भी हम एवरेज पैकेज या percentage of students placed calculate करते हैं वो नंबर ऑफ़ एलिजिबल स्टूडेंट्स पे कैलकुलेट करते हैं, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पे कभी कैलकुलेट नहीं होती ये चीज़। ठीक है, अब एवरेज पैकेज पे नज़र डालते हैं। एवरेज पैकेज वही एज एक्सपेक्टेड कंप्यूटर साइंस का सबसे ज़्यादा एवरेज पैकेज गया है, उसके बाद एवरेज पैकेज गया है ई सी ई। ये तो ठीक है, हमने एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से यही हर जगह सिनेरियो रहता है। उसके बाद थोड़ी आपको जानने में हैरानी होगी, ई सी ई के बाद जो हाईएस्ट एवरेज पैकेज गया है वो गया है बी टी, मतलब बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स का हाईएस्ट पैकेज गया है तीसरे नंबर पे, हाईएस्ट एवरेज पैकेज। लेकिन एक बात आप देखोगे कि इनकी परसेंटेज प्लेसमेंट कम है, 21.1% इनकी प्लेसमेंट रही है। सो ये थोड़ा डेटा अजीब सा डेटा है, थोड़ा शॉकिंग डेटा है। बाकी जितनी भी ब्रांचेस की मैं बात करूँ, केमिकल होगी इसकी six point six point four गई है एवरेज पैकेज। टोटल कुल मिला के अगर हम देखेंगे 566 स्टूडेंट्स थे जो Placements के लिए एलिजिबल थे, उसमें से 354 स्टूडेंट्स की प्लेसमेंट लगी है। हाईएस्ट जो पैकेज मिला था वो माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से मिला था, 39 लाख का हाईएस्ट पैकेज मिला था। बहुत बढ़िया पैकेज है ये, ड्रीम पैकेज आप बोल सकते हो। एवरेज पैकेज भी आप देखोगे 8.6 लाख कोई इतना बुरा पैकेज नहीं है, बहुत अच्छा पैकेज है 8.6 लैक्स का, वो भी एवरेज पैकेज। ठीक है, अब ये Placements का हमने देख लिया। 2014 टू 18 के बैच की भी हम देख लेते हैं Placements, आप देख लेना। यहाँ पे भी एवरेज पैकेज आप देखोगे, कंप्यूटर साइंस का एवरेज पैकेज 10 किया है, उसके बाद क्या है एवरेज पैकेज हाईएस्ट ईसी, उसके बाद ICE instrumentation and control engineering का हाईएस्ट पैकेज ये है 7.27, उसके बाद आया ईसीई। एवरेज पैकेज की अगर हम बात करें ओवरऑल कुल मिला के, यहाँ पे एवरेज पैकेज आप देखोगे 2018 में एवरेज पैकेज लगा था 6.86 लैक्स, उसके बाद 2020 में एवरेज पैकेज लगा था 8.6 लाख। तो आप देख सकते हो ग्राफ तो ऊपर जा ही रहा है। सो ये अच्छी बात है कि कॉलेज अपनी तरफ से कंपनीज़ को इनवाइट कर रहा है, एवरेज पैकेज को इंक्रीज़ करने की कोशिश कर रहा है। सो ये वहाँ के प्लेसमेंट सेल की बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे जो जितने भी स्टूडेंट्स एडमिशन लेंगे वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उनका नेक्स्ट ईयर में इससे तो अच्छा पैकेज ही जाएगा। वहाँ के स्टूडेंट्स की फ़ोटो है जिनका हाईएस्ट पैकेज लगा था माइक्रोसॉफ्ट में 39.12 लैक्स का पैकेज लगा था उनका। अब प्लेसमेंट सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया, सारी चीज़ें डिस्कस कर ली, कुछ भी नहीं बचा इस कॉलेज से रिलेटेड। जो एक चीज़ बची है वो है कंपैरिजन। कंपैरिजन हम करेंगे NIT Jalandhar, NIT Hamirpur and NIT Jamshedpur. इन तीनों कॉलेजेस की आप Cut-off रैंक देखोगे तो आसपास ही, बहुत आसपास Cut-off रैंकिंग की गई है। रैंकिंग में अगर आप एन आई टीज़ की रैंकिंग देखोगे उनमें भी ये लगातार आते हैं, ये जलंधर, हमीरपुर एंड जमशेदपुर। तो किसी स्टूडेंट का जलंधर में एडमिशन हो रहा है तो हो सकता है कि उसका हमीरपुर या जमशेदपुर में भी एडमिशन हो रहा हो। सो यार आप देखोगे क्राइटेरियाज तो बहुत सारे होते हैं, किसी स्टूडेंट के लिए कोई, कोई क्राइटेरिया मैटर ज़्यादा करता है, किसी के लिए कुछ क्राइटेरिया ज़्यादा मैटर करता है। सो मैंने कंपैरिजन किया है on the basis of placement. So एक बार on the basis of placement हम देख लेते हैं। For general students belonging to other state, उनकी अगर आप रैंकिंग देखोगे so N I T Jalandhar 9600, उसके बाद गई थी हमीरपुर की 10,000 के आसपास। सबसे कम रैंक, सबसे कम रैंकिंग गई है एन आई टी जमशेदपुर की। तो आप देखोगे कि बहुत पास पास की रैंकिंग इनकी गई है, Cut-off रैंक। प्लेसमेंट की बात कर लेते हैं हम फॉर सी ए स्टूडेंट्स। तीनों में अगर हम कंपेयर करेंगे सबसे ज़्यादा प्लेसमेंट परसेंटेज कंप्यूटर साइंस वालों की गई है एन आई टी हमीरपुर के अंदर।
लेकिन अगर आपके पास सी एस वाली स्ट्रीम नहीं है, कोई मिडल स्ट्रीम है जैसे इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, ऐसी कोई स्ट्रीम है, सी एस के अलावा कोई सी भी अगर स्ट्रीम है, उसकी अगर हम प्लेसमेंट परसेंटेज देखेंगे वो आपके पास आती है 86 परसेंट NIT Jalandhar की गई है, उसके बाद गई है एनआईटी हमीरपुर की, एंड लास्ट में गई है 80.414% जो है एनआईटी जमशेदपुर। इससे कंक्लूड हम ये कर सकते हैं, अगर आपके पास सी एस ब्रांच है उसके लिए तो NIT हमीरपुर बेस्ट रहेगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर आपको सी एस ब्रांच नहीं मिली, कोई और ब्रांच मिली है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, जितनी भी अलग अलग ब्रांचेज होती हैं, उसमें से अगर आपको कोई ब्रांच मिली है तो आप चूज़ कर सकते हो NIT Jalandhar ओवर इन दोनों के कॉलेजेस के कंपैरिजन में। ज़्यादा डिफरेंस तो है नहीं, तब भी अगर हम अच्छे से निचोड़ के पूरा हम देखेंगे तो NIT Jalandhar इसमें विनर आता है। हाईएस्ट पैकेज हम देख लेते हैं। हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे 39 का यहाँ पे गया है, 39 का यहाँ पे गया है, 35 का यहाँ पे गया है। अब हाईएस्ट पैकेज से हमें ये पता चलता है कि कंपनीज़ बड़ी-बड़ी तीनों कॉलेजेस में आ गई हैं। अगर आपके पास पोटेंशियल है, आपने अच्छे से 4 साल दब के मेहनत की है, तो आपको अपने पोटेंशियल के बेसिस पे कंपनी तो मिल ही जाएगी। कॉलेज कोई भी हो, किसी भी कॉलेज में आप चले जाओ, अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो प्लेसमेंट आपकी अच्छी खासी लग जाएगी। लेकिन तब भी स्टैट्स से अगर हम कंपेयर करें, स्टैट्स के बेसिस पे कंपेयर करें, तो उस बेसिस में NIT Jalandhar जो है वो आगे रहता है in terms of overall placements. So बस जाते जाते यहाँ के कैंपस की कुछ वीडियोस देख लो, जिससे कि आपको अच्छे से पता चल जाए इस कैंपस के बारे में, थोड़ी बहुत छोटी मोटी डिटेल जितनी भी होती है सभी आपको पता चल जाएगी। So thank you so much for watching, till then bye bye. Channel को सब्सक्राइब कर देना, ऐसी बहुत सारी वीडियोस आने वाली है। So bye bye.